हेलो फ्रेंड्स, इंटरनेशनल फ़्लाइटों से ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए फ़्लाइटों को लेकर कई सारी ज़रूरी जानकारी सामने आ रही है। तो यदि आप फ़्लाइटों से आ रही इन सारी खबरों को जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको इन सारी खबरों की जानकारी मिल सके। तो पहली बड़ी खबर यहाँ पर वियतनाम की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि वियतनाम की एयरलाइंस कंपनी यूएसए के लिए 22 जून से रिपैट्रिएशन फ़्लाइटें चालू करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, 22 जून से यूएस के नागरिक अब वियतनाम में ट्रैवल करके जा सकेंगे। यानी कि जो लोग भी यूएस में फंसे हुए हैं और वियतनाम जाना चाहते हैं उन लोगों के लिए स्पेशल फ्लाइटें 22 जून से चालू होने जा रही है। आगे बढ़ते हैं और अगली खबर यहाँ पर अमेरिकन Airlines की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि अमेरिकन Airlines अपने बोइंग ट्रिपल सेवन एयरक्राफ्ट में से एक एयरक्राफ्ट न्यूयॉर्क से नई दिल्ली के लिए अपनी उड़ानें 31 अक्टूबर के बाद लॉन्च करने जा रही है। यानी कि न्यूयॉर्क से दिल्ली के लिए 31 अक्टूबर से अमेरिकन Airlines अपने बोइंग एयरक्राफ्ट से नई फ्लाइटें ऑपरेट करने की तैयारी कर रही है। इसके साथ साथ अगली खबर यहाँ पर बहरीन की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि बहरीन की सरकार ने ये अनाउंसमेंट किया है कि जिन देशों को भी उसने रेड लिस्ट में रखा है उन देशों के वर्कर्स के लिए अब वीज़ा इशू नहीं करेगी। बात करें कि बहरीन की गवर्नमेंट ने कौन-कौन से देशों को रेड लिस्ट में डाला हुआ है, तो इसमें भारत के अलावा पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका जैसे देश शामिल हैं। यानी कि इन सभी देशों से जो लोग भी बहरीन में ट्रैवल करने के बारे में सोच रहे थे तो अब इन सभी लोगों को नया वीज़ा नहीं मिलने वाला है। इसके अलावा अगली खबर यहाँ पर दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से आ रही है। आपको बता दें कि दिल्ली एयरपोर्ट पर अब भारत के आप किसी भी राज्य से ट्रैवल करके जाएंगे तो अब आपको अपने साथ कोरोना वायरस का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर जाने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ अगली खबर यहाँ पर यूएई की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि यूएई की गवर्नमेंट ने बीते कल ही अपनी ग्रीन लिस्ट को अपडेट किया है। यानी कि यूएई की गवर्नमेंट ने नए 28 देशों से अपनी फ्लाइटों को चालू कर दिया है, लेकिन उसने जो ग्रीन लिस्ट अपडेट की है उस लिस्ट में ही उसने यूके का नाम हटा दिया है। यानी कि यूके से कोई भी पैसेंजर्स यूएई में ट्रैवल करके नहीं आ सकता। इसके अलावा उसने इस ग्रीन लिस्ट में भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान और भी कई सारे देशों के नाम हटा दिए हैं। इसके साथ साथ अगली खबर यहाँ पर भारत में कोरोना वायरस के लेटेस्ट अपडेट को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि आज भारत में कोरोना के केसेस केवल सत्तर हज़ार चार सौ इक्कीस ही रिपोर्ट किए गए हैं। यानी कि भारत में नए कोरोना वायरस के केसेस केवल सत्तर हज़ार ही आए हैं। आपको बता दें कि मार्च के बाद ये पहली बार है जब भारत में कोरोना के केसेस सत्तर हज़ार रिपोर्ट किए गए हैं। यदि आगे आने वाले समय में भारत में कोरोना के केसेस में और भी कमी आती रही तो वो दिन दूर नहीं होगा जब दूसरे देश भारत से अपनी फ़्लाइटों को चालू कर देंगे, क्योंकि यूएई की सरकार ने 6 जुलाई तक भारत से अपनी फ़्लाइटों को बंद किया हुआ है। अगर कोरोना के केसेस में लगातार ऐसे ही कमी आती रही तो हो सकता है कि यूएई की सरकार 7 जुलाई से भारत से अपनी फ़्लाइटों को चालू कर दे, ताकि जो लोग भी भारत से यूएई जाना चाहते हैं वो लोग 7 जुलाई के बाद आसानी से ट्रैवल करके जा सकें। तो दोस्तों ये सारी खबरें आ रही थी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाकर जरूर सब्सक्राइब कर ले।